नमस्ते, हम यह समझेंगे यह टावी प्रोसेजर किया किसमें, ट्रांस कैथेटर एरोटिक बॉल रप्रेस्मेंट, 90% किसमें या उससे ज्यादा परसें किसमें हम लोग यूज करते हैं फिमरलाटरी, जांग से फिमरलाटरी करते हैं था or a small instance, पर वन सेजलमेंटर कहा जाता है उससे कैथेटर डाला जाका है, पर्ले हैं उसको बलते हैं इस ColdCA, पहले हम भाक उ प्रि dai भाप इस बृट भाल की अजाता है, उस rich India यूज से जाता हैब अगा बंक्रों यह भाले साय्ख, तब तक हमारी टीम पीछे वाल को प्रिपार कर लेती है, अगर वह बलून मांटेड वाल है तो, या फिर दूसरा भी वाल आता है, जो बलून मांटेड नहीं होता है, सेल्फ एक्स्पैंटिंग वाल, उस सिस्टेम को तब तक पीछे प्रिपेर किया जाता है, पिर इसी वायर पे और इसी शीट से उस सिस्टेम को लेके जाएंगे, वाल के अक्रॉस प्रेस करेंगे, टेंपरी प्रिप्रेस्मेकर डलावा रहेगा पीछे में, उसको दोसों के रीट में हम चलाएंगे, तक हार्ट स्टेबल रहे और हमारा वाल स्टेबल रहे उस जगह, उस टाइम पर वाल को फुराया जाता है, बलून मांटेर वाल में बलून को फुराया जाता है, विद हप अफ प्रेशर, एंड सेर्फ एस्पनिंग वाल में, पस सिस्टेम को पीछे की जाता है, वाल अपने हाफ एक्स्पार हो जाता है, इस तरह दावी, मतलब ट्रांस के उससेल बाटर और रेट्रेटर आउटीगॉर को अपने हाफ प्रेशियहा होगा और पेशेंट को यहाता है घ्री खराब ography परकुते हैं, पहुत सेप्रोफाइल पर पाइखते सिम्य खाय। पेड़ने में खोज सथावाल, कHYP defect पाइखते चाय। पाइज में वेते थे में पक्रापएके प्रफ सेया किरें नगे। बहुत अच्छी बात यह है कि टावी वाल के अंदर और एक टावी वाल लग सकता है तो ऐसा नहीं है कि उम्मिद खतम हो जाएगी टावी के बाद भी फिर से टावी हो सकता है अब तक हमने जो देखा है पेशिंस के वाल काफी लंबे समय तक अच्छे काम करते हैं अबस्त